देश बिचने वाला देश के सहीदों को याद करेगा गडानी अमानी के हाँ तो देश के थोस्था वो गिर्वी रख रहा है इसने मेहुस चौकसी विजय मालिया जैसे लोगों को देश से बाहर जाने के लिए चूट दे दी जिनके अंदर बेदना थी त्याग थी देश के अजादी का जज़वा था उस मिट्टी को असानी से अगर चूओगे वासानी से नहीं प्राप्ट देश के माटी के यह भी इन माटी को लाने के लिए कह रहा है मैं इस मिट्टी को कभी एक जगा होने नहीं दूगा हम उन मिट्टी को आज भी सलाम करते हैं जिन मिट्टी ने इस देश की अजादी के लिए सब कुछ ने उचाबर किया सौगंद मुझे इस मिट्टी की मैं देश नहीं पिकने दूँगा मेरी माटी मेरा देश परधान मंत्री का अपील है जनता से देश की जनता से 15 अगत्त से पहले आप लोग सब कोई अपने अपने घरों से अपने अपने गाउं से एक-एक मुठी माटी लिजिए और एक-एक सिल्फी आप लोग पोस्ट कीजिए सहीदों के लिए इस मुद्धे पर जानते हैं राज़त परवक्ता सक्ति से यादों का क्या करना सर जीस तरीके से पधान मंत्री अपील किये हैं मेरी माटी मेरा देश एक-एक मुठी माटी लिजिए सिल्फी अप्लोड कीजिए आप मैं आपको असमरन करा दूँ अगर 20 मरित हो गए होंगे तो क्रोना काल में देश के पधान मंत्री ने थाली बजवादी थी घर-घर से यह वो हम लोग के बिहार में कहावत है कि सूप डगाने से उट भागता है इस बिज्ञान के यूग में पधान मंत्री जी ने जो थाली बजवाई थी, सुची की बाहर के मुलकों में इस देश का क्या गया होगा कि अभी भी भारत अंविश्वास के दुनिया में जीता है मिटि क्यों मिटि के अनकोल मिटि को जानो कि जो सहीद हुए थी, किस लिए सहीद हुए थी, देश के लिए, देश बिचने वाला देश के सहीदों को याद करेगा, जो अडानी या मानी के हाँ तो देश के सवस्था वो गिर्मी रख रहा है, इसने मेहुस चौकसी विजय मालिया, जैसे लोगों को देश से बाहर जाने के लिए चूट दे दी ते ला बता करिए इस सब कौन लोग है ललक मोधी कौन है इस देश के माटी के यह इन माटी को लाने के लिए कह रहा है इनके घर के माटी ले आओ जिनले उनों देश की अर्थ वस्ता को खोखला कर दिया माप करना प्रखान मंत्री जी मैं आपका सम्मा करता हूं मैं इस मिटी को कभी एक जगह होने नहीं दूंगा हम उन मिटी को आज भी सलाम करते हैं जिन मिटी ने इस देश की अजादी के लिए सब कुछ ने उचावर किया उस मिटी से भातिनता पार्टी यह को लेना देना तो है नहीं मैं ने तो कहा थाली बजवाय थे गालियाँ दुनियाये मिली देश को मित्टी बंगा यह किसलिए मित्टी बंगाओगे उन घरों के मित्टी नहीं चाहे जिन घरोंने अडानी अंबानी उस घर में अगर ये सहीदों के मिट्टी जाएगी तो सहीद काफमान हो जाएगा तो इस सहीदों ने इस दुन के लिए इस देश को अज़ादे नहीं दि थी अपने जाने नुचावार नहीं की थी या उन हाथों तक नहीं पहुंचने चाहिए जिन हाथों ने अपने कलमों से लदित मोदी मेहुल चौकसी और विजै मालिया अडानी अमानी जैसे लोगों को प्रसरे जिया नहीं चाहिए हमारे देश में 40 जवान सहीद होगा, उनके लिए मोदी जी तो कुछ नहीं बोले, इतना बड़ा-बड़ा आरोप लगा हूं क्या ओकर आव चालिस सहीद बिद्वाओं की पत्नी गुहार लगा रहे हैं न्याय मांग रही है, उस गरीब अबला का आग के आसों की कीमत आप न अप उनको न्याय ने दोगे, उन बिद्वाओं के आसों नहीं पोछोगे, उनके जो मरने वाले लोग जो सहीद हुए जिनके लिए आपने जहाज महिया नहीं कराई, और मिट्टी की बात करते हैं, इस बतन की मिट्टी इतनी सस्ती नहीं है, इस बतन की मिट्टी में अजा अजादी के दिवानों के खून सस्तने हुए हैं जिनके अंदर बेदना थी त्याग थी देश की देश की अजादी का जज़वा था उस मिट्टी को असानी से अगर छूओगे तो असानी से नहीं प्राप्त होगा एक अंतिम सबात मानेंगे पदान मंति की बात तो माना था देश के लोग उने 14 में फिर उनには करांद की कहां एक मौका और दिजिये फिर दे दिया एक गलती कर दिया भीया दुसरी गलती कर दिया कि अकपर और मौका दे दो हो सकता है इसवार कर दे आप गल्टे देश की जंटा नहीं चारीज।